आज हम करने वाले हैं मोस्ट इंपोर्टेंट थियोरी जिसका नाम है सूज या अंतरदस्टी का सिद्धान्त बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट थियोरी हैं आप सभी को मालूम है क्योंकि यहां से प्रश्ण हर बार ही पूछे जाते हैं देखे साइकलोजी में जो जो थियोरी आप पड़ रहे हैं तो सिक्षन विदियो में भी यह थियोरी जो है वो आपकी काम में आती हैं जहां हम सिक्षन विदियों में कुछ समझ नहीं पाते हैं, उसका आर्थ यह है कि हमने बाल मनोविज्ञान में, साइकलोजी के अंदर हमने थियोरी ही नहीं समझी, यदि थियोरी नहीं समझोगे, तो स्टुडेंट्स वहां आपको प्रॉब्लम आएगी सिक्षन विदियों म और उसके बाद समस्या समाप्त हो जाती है, यानि समस्या का तुरंत समाधान मिलता है, उस सिद्दान्त को कहा जाता है, सूज या अंतरदस्टी का सिद्दान्त समस्या समाधान विदि, इसे गेस्टाल्ट सिद्दान्त भी कहते हैं, इसे समगरता का सिद्दान्त भी कहते ह तो हम वहाँ पर confused, क्योंकि हमने नहीं देखा है कि पूर्ण से अंस का सिद्धान्त कौन सा है, या समगरता का सिद्धान्त कौन सा है, समपूर्ण से अंस की बात कौन करता है, तो वह है सूज या अंतरदस्टी का सिद्धान्त, ये सभी नाम से आप परिशित होने चाहिए, क गेस्टाल्ट संप्रदाई के स्थापना जो है वो जर्मनी में हुई यानि गेस्टाल्ट संप्रदाई जो है वो जर्मनी में हुई इसके स्थापना तो यह शब्द जो है गेस्टाल्ट यह जर्मन शब्द है इस गेस्टाल्ट संप्रदाई के अंदर कौन-कौन आते हैं ती लेकिन इस सिद्दान्त में जो प्रियोग करने वाले हैं, प्रियोग करता हैं, वो हैं कोहलर, क्योंकि कोहलर जो थे, वो प्रियोग करता थे, जिन्हों ने 1913-1918 के बीज में अंतरडस्टी का जो सिद्दान्त दिया, तो उसके अंदर सुल्तान नामक वनमानुस पर इनों ने प्रियोग किया उसके बाद जो कौफका है वो सहीयोग करता है यानि यदि हम देखें तो गैस्टाल्ट संप्रदाय की अंतरगर जो तीनों ये महान मनोविग्यानिक थे मैक्स वर्दायमर कौछर और कौफका इन तीनों की एहम रोल है जिसमें प्रियोग करता जो है वो कौछर माने जाते हैं क्योंकि इनी ने प्रियोग किया तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है गेस्टाल्ट जो है वो जर्मन भासा का सब्द है इसका अर्थ है संपूनाकार या समग्राकार पूर्टा या समग्रू रूप तो गेस्टाल्ट का अर्थ ही है संपूनाकार कॉलर का अंतरज़श्टिया सूज का जो अधिगम सिद्दान्त है यह है उन्होंने 1913 से 1918 के 20 में कैनरी द्वीप में सुल्तान नामक वन मानुस पर किये गए प्रियोग पर आधारेत है अब आप लोगोंने यह याद किया होगा कि कॉलर ने किस पर प्रियोग किया उन्होंन उन्होंने जो प्रियोग किया वह किस पर किया सुल्तान नामक वन मानुस पर या चिम्पांजी पर यह भी एक प्रशन बन चुका है अब तक एग्जामों में कि वन मानुस और चिम्पांजी जिस पर प्रियोग किया कॉलर ने उसका नाम क्या था तो उसका नाम था सुल्ता पहला प्रियोग जो किया वो उन्होंने किया चड़ी समस्या पर प्रियोग और दूसरा प्रियोग जो किया वो किया बॉक्स समस्या पर प्रियोग तो जो कॉलर है उन्होंने दो प्रियोग किये पहला तो किया उसी सुल्तान नामक चिंपैंजी पर चड़ी समस्या पर प्रिय इसमें जो कुछ केले जो थे वो वन मानुस से बहुत जादा उचाई पर टांग दिये गए और यह वन मानुस जो है यह सुल्तान नमक चिंपैंजी जो है इसने बहुत सारी हरकत करना प्रारम की अचानक ही उसके दिमाग में यह सूज आई कि यह जो इसके पास छड़ी दिमाग लगाया और दूसरी शड़ी जो है उसको इससे जोड़ा और जोडने के बाद इसने केले पर प्रहार किया तो उसे केले की प्राप्ति हो गई इससे कॉलर यह कहना चाहते हैं कि यदि मनुष्य जो है वह अपना दिमाग जब लगाता है तो वह कारे करते करते जब उससे कोई कारें नहीं हो पाता है, तो अचानक से उसके दिमाग में जो एक बत्ती जलती है, कि हाँ, ये काम जो है इस तरीके से हो सकता है, तो वह है उन्होंने इस चिंपैंजी के उपर प्रियोग करके पता लगाया है, कि कोई भी मनुश्य जो है वह अपने दिमाग का प्रियोग करके सूज के द्वारा अपने समस्या का समाधान कर सकता है, नेक्स्ट जो प्रियोग है, वह यह प्रियोग जो था वो था बॉक्स पर आधारित, कॉलर ने तीन बॉक्स जो है वो इस इसमें रखे ठीक है, और इसमें वनमानुस जो था उसको कैद किया, सुल्तान नमक चिंपांजी को, यहाँ पर भी केले जो थे वो उसकी पहुँच से दूर थे, तो इसी तरीके से उसने इन बॉक्सों के साथ खेलना प्रारम किया, फिर भी वहे केलों तक नहीं पहुँच पाया, तब उसने दिमा में एक बत्ती जली उसके और वही दिमाग में आया कि आहाँ, यह ऐसे हो सकता है, तो यह जो थी उसके सामने जो समस्या थी केला प्राप्त करने की, वह कैसे आई, अचानक सूज के द्वारा आई, तो यहाँ पर कॉलर यह कहते हैं कि कोई भी कारे करने से ऐसा नहीं होता है जैसा कि हमने Skinner में देखा, Thondike में देखा, Pavlov के द्वारा देखा, कि हम किसी को बांद दें और फिर उससे ये कारे करवाएं, तो वह सीख जाता है, या फिर उसके सामने उद्धीपक रख दें, तो वह कारे करता है, उसके बाद उद्धीपक प्राप्त करने के लिए वह सी उनकी जो नोंने प्रियोग किया था, उस पर वह है, तो कॉलर का कहना यह है कि व्यक्ती जो है, वो अपनी सूज के आधार पर ही अपनी समस्य का समाधन करता है, ना कि ठॉंडाइक ने जिस तरीके से बिल्ली पर प्रियोग किया, Skinner ने जिस तरीके से चूहे पर किया, या फिर पैवलोब ने जिस तरीके पर कुत्ते पर गिया, इस तरीके से कारे करने से कोई भी व्यक्ती नहीं सीखता है, व्यक्ती सीखता है अपने दिमाग से खुद ही कारे, खुद ही उसके अंदर सूज आती है और सूज से वह समस्या समाधन कर लेता है, उसके बाद गैस्ट इसकीनर के थियोरी में, गेस्टाल्टवादी बिलकुल नहीं मानते हैं कि सीखना विक्ति कैसे सीखेगा, वो केवल अपनी गलतियों को प्रियतने या भूल का सिदान तो जो था थोंडाइक ने दिया था, उसके द्वारा वह सीखता है, या फिर कोई उद्धीपन उसे दिख दिया जाता है उसके बाद उसे देखकर क्रिया करता है, या क्रिया करने के बाद उद्धीपन की प्राप्ति होती ऐसे नहीं सीखता है, बलकि वह कैसे सीखता है? वह सूज के द्वारा सीखता है. नेक्स्ट है गेस्टाल्ट वादी सीखने को उदेश्य पून अन्वेशन और रचनात्म प्रक्रिया मानते हैं वो कहते हैं कि यदि कार्य जो है वो उदेश्य पून हो किसी लक्ष की प्राप्ति करने के लिए निशाना साधा जाए या फिर खोज की जाए या फिर कोई भी क्रेटिविटी की जाए तो समस्या समाधान होता है गैस्टाल्ट वादियों के अनुसार सीखने वाले संपून परिस्तिती का प्रत्यक्षी करन और बुद्धी मता पून उचित अनुक्रिया व्यक्त करने की योगिता करने के लिए अंतरजस्टी सब्द का प्रियोग करते हैं इस्टाल्टवादियों का कहना है कि जो भी कंडिशन होती है, उस कंडिशन को पूरी तरीके से देखा जाए, प्रत्यक्षी करण किया जाए, बुद्धी लगाई जाए और उसके बाद कारे किया जाए, तो उस कारे की प्राप्ति हो जाती है, वह समस्या सुलज जाती है। अंतरदस्टिया सुज एक प्रकार की मानसिक योग गता है, क्योंकि यहाँ पर बुद्धी एहम रोल निवाती है, जो मनुष्य तथा उच्चिश्रेणी पसुओं में पाई जाती है, और उच्चिश्रेणी पसुओं जैसे कि सुल्तान नामक वन मानुस, इसों सुज के द पहले भूका उसे बंद कर दिया गया और उसके बाद उसके सामने उद्धी पक लाए गया या फिर उसे अनुक्रिया करने के लिए प्रेरित किया गया और उसके बाद उसे भुजन प्राप्ती हुई, कॉलर कहते हैं, जो भी गेस्टाल्ट वादी हैं, वो कहते हैं कि समस्य समस्या का समाधान जो है वो बुद्धी की वज़े से होता है यदि बुद्धी लगाई जाती है तो काले जो है वो असंभव से संभव हो जाता है और समस्या का हल प्राप्त हो जाता है सीखने की प्रक्रिया की विशेश्था यदि किसी व्यक्ति को सिखाना है तो उसके अंद जो था, जो सुल्तान नामक वनमानुस था, उसके माइंड में जैसे ही उसने छड़ी को देखा और छड़ी को उसने एक दूसरे से जॉइंट किया और फिकेले की प्राक्ति की, तो उसके बीच में जो उसे फिल हुआ, जो उसे अनुभव हुआ वो था आहा, ठीक है, नेक्स् चीज़ों को देखा आपजर्व किया उसके बाद उसने कारे किया, एक बकसे को उठाया दूसरे पर रखा, दूसरे बॉक्स को उठाया तीसरे पर रखा और उसके बाद उसने केले ब्राप्त कर लिए थर्ड है अनवेश्यक आत्मक व्यवहार, जैसे पिंजडे से हाथ बढ़ाना, पैर बढ़ाना, छड़ी बढ़ाना, ये कार्रे जो है, वो है तो मनुश्य भी करता है, किसी भी कोज की प्राप्ति करने के लिए, वो है इदर उदर हाथ पैर मारता है, उसी तरीके से चिंपैं जब वह केले प्राप्त करने की उसने कोशिश की, तो वह उनसे नहीं कर पाया, अचानक से उसके दिमाग में सूझ आया, और आने के बाद उसने क्या किया, सूझ सीखने की जाच इस्थान अंतरन, अचानक जैसे ही उसके माइंड में सूझ आया कि केले किस तरीके से कार्रे करने में कारगर साबित हुई और वह केले की प्राप्ति हुई उसी तरीके से वह कार्रे जो है वो अगली परिस्तिती में करेगा यहां पर उसने जो सीखा उसी को वह दूसरी परिस्तिती में करेगा तो वह जो परिस्तिती थी उसका इस्थानंतरन होता है अगली बार यदि उसके साथ ऐसा होगा तो वह उस चीज को सीख चुका है कि कैसे कारे करना है और कैसे केले की प्राप्ति करनी है या कैसे अन्य वस्तों की प्राप्ति करनी है नेक्स्ट है जो सूज सिधान्त है वह उसकी सैक्षनिक उप्योगता क्या है यानि कि सूज और अंतरश्टी का सिधान्त जो है उसका सिक्षा में किस तरीके से प्रियोग किया जाता है फर्स्ट है संपून अंस से महत्वपून होता है, हमने देखा कि जब संपूना कारकाध्यन हो जाता है, तब हम छोटे-छोटे अंसों की और यदी जाते हैं, तो हम सीख जाते हैं, तो संपून जो है वह अंस से ज़्यादा महत्वपून है, होल जो है वह पार्ट से जाना चाहिए हमें यदि psychology का अगर हमें एक एक chapter पढ़ना है तो उसके लिए हमें क्या करना पढ़ेगा सबसे पहले हमें syllabus जो है उसे observe करना पढ़ेगा हमें प्रत्यक्षी करना पढ़ेगा अपने पूरे syllabus को जिस पर ही आधारेत हैं छुटे-छुटे topic next है जब भी कोई वस्तु पढ़ाई जाया था उसे सीखने के लिए कहा जाये तब उसे अपने समगर रूप में ही बच्चों के सामने प्रस्तुत किया जाना चाहिए तो यहां पर भी वही बात है यदि हम किसी बच्चे को एक topic जो है वह पढ़ा रहे हैं उससे पहले बच्च सिखने में भी सब्दों से पहले वाक्यों का और अक्षरों से पहले सब्दों का ग्यान कराया जाना चाहिए अब यह सिखने में भी जो शब्द है उससे पहले वाक्यों का यानि सबसे पहले जैसे कि यह लाइन है यह पूरी वाक्य जो है मैं आपको पूरा जो यह चोटा स इसा पहरा है, यह मैं पहराग्राफ आपको पढ़ा देती हूँ, उसके बाद एक एक शब्द जो है, उसको define करती हूँ, इसी तरीके से सीखने में भी होना चाहिए, कि वाक्यों को पहले आप दिखाया जाना चाहिए, उसके बाद एक एक शब्द जो है वो उसका अर्थ बता चाहिए और यदि पहले शब्द दिखा रहे हैं तो शब्द से सब्द दिखाने के बाद अक्षर जो हैं उन पर आना चाहिए फूर्थ है पाठेकरम के निर्मान तो था संगठन में इसे दांद का पालन किया जाना चाहिए ताकि सारा विशे एक एकाई के समान प्रती तो हो यानि स्लेबर्स जो है वो पहले दिखा दिये जाए उसके बाद एक एक चैप्टर जो है वो उसके अंदर दिखाया जाना चाहिए सीखने में लक्ष की स्पस्ट था और अभी प्रेणा एक महत्रपूंट भूमे का निभाती है यदि व्यक्ति सीख रहा है और सीखने में उसका लक्ष जो है वो निर्धारित है तो एक तो लक्ष जो है वो इस पस्ट होना चाहिए जैसे कि सुल्तान नमक चिंपांजी था उसका क्या था उसका लक्ष था केली को प्राप्त करना और अभी प्रेणा जो है वो इसमें एक महत्रपूंट रोल निभाती है उसके बाद 6 नमबर है खोज विधी, विशलेशन विधी, समस्या समाधान विधी यानि प्रोजेक्ट विधी आधी कश्रे सूज सिद्दान्त को ही जाता है क्योंकि जैसे हम सिख्षा में प्रोजेक्ट विधी देखते हैं जो कि किलपैट्रिक ने दी थी और зख्षा जगत में कारे के लिए प्रोजेक्ट विधी को लेने वाले थे John Dewey तो प्रोजेक्ट विधी जो है वो सूझ सिद्धान्त पर आधारित है बच्चों को यदि कोई प्रोजेक्ट दे दिया जाता है तो वह खुद ही अपने सूझ के द्वारा उस प्रोजेक्ट को तयार करते हैं, इसी तरीके से खोज विदी है, जो की Armstrong ने दी थी, तो खोज विदी जो है, अन्वेशन विदी जो है वह भी इस पर आधरित है, खुद ही खोज करते हैं, खुद ही समस्या का समाधान डूनते हैं, तो यह सिद्धान तो जो है, वह इसी पर बेश्ट है तो इस तरीके से समस्या समाधान सूज सिद्धान यह हमने देखा जिसे हम समगरता का सिद्धान कहते हैं गेस्टाल्ट सिद्धान कहते हैं, तो आपको एक-एक पॉइंट जो है, इसका याद रखना होगा क्योंकि यह थियोरी जो है, वह आपके लिए बहुत important रहती है मिलते हैं, next theory के साथ Thank you